किताप विपर्ण की रीत तों साचधा मारग पाग दिजा लेखक सर्दार गुर्बक सिंग काळ अफगाना दुज्ये कांड़ दा पंदरमा पाग समुंदरी अम्रित अते गुर्बानी अते सोलमा पाग सूर्ज ग्रैन अते चंदरमा ग्रैन वाहिपुर्जी का खालसा वाहिपुर्जी की फते कथ्त तौरते समुंदर विचो निकले अमर्त विच सदीवी जिंदगी ओ जिंदगी जो कथ्त तौरते राहू के तु ग्रैहा नो मिली है देश अकंदी शक्ती नो गुर्मत एकदम राद कर दी है गुर्बाणी ने इस गल नो मुड़ों ही राद कीता है कि किसे भी समय अजिहा कोई द्रिश्ट मान पदार्थ पानी अत्वा जल जांकिसे ओशदी आद संसारते होया जह हो सगदा है जो मनोखनों सदीवी जिंदगी दे के इस दे देश्दे सरीर दे कायानों अमर बना सगदा होए गुरु गरंसेव केवल हरी नाम अमर्त जालनों ही सदीवी आत्मक जिंदगी देन दी समरत्था वाड़ा मन दे हन इस विशे बारे अमर्त विड़ा पर करण वेच भी विचार कीती हुई है अते पोस्तक दे पंजमे पाग दे तीजे कांड विच नाम अमर्त पर करण वेच भी बड़ी विस्थार पूर्वक विचार लिखी गई है इते बनगी मातर गुरु पिता जी दे ए महावाक लिखे हन तीर्थ बर्थ नेम सोच संजम रावसास गहने द्योरे सुर्थ प्यार सुदारास अमर्त ए महारास प्योरे पन्ना नो सो उनतर अर्थ प्रभू चर्णा वेच जुड़ी होई सुर्थ नू मैं प्याला बना लिया है ते नाम अमर्त पीरे हाँ इनाम अमर्त सावरसां तों सरेष्ट रासा है इस नाम अमर्त दे बदले मैं पंडतां दे जोगियां दे दसे होई तीर्थ इशनान नेम सोच संजम परनायम विच सुवास चाड़ने ते उतारने आद कर्म तर्म एकोज गिर्मी राख देते हन नाम अमर्त दे टाकरेते ये सारे कर्म निसफल हन बेद बाद सब आख वखाने ना अंतर पीजे ना शब्द पछाने पोन पाफ सब बेद दरडाया गुर्मक अमर्त पीजे है पन्ना एक हजार पंजा अर्थ सारे पंड़त लोग वेद आद का तर्म पुस्तकादिया चर्चा उचार के हो और ना दे सामने व्याख्या कर दे हन इस तरह ना उना दा आपना हिर्दा पिजा है ना ही ओ सिप्त सलादी बाणी दी कदर समझ दे हन बेद ने मुड़ मुड़ ऐसे गालवाल के आंदवाया है के केड़ा पून कर्म है ते केड़ा पाप कर्म है आत्म के जीवन देन वड़ा नाम जालता गुरू दी शेरन प्यां ही पीता जा सकदा है एदो गुरू फरमान हिंदूआं दे तर्म गरंथा विचली सिख्यानू ने सफल दस के केड़ नाम अमर्त नाल ही सानू जोड रहे हन कथत समुंदरी अमर्त दा किते जिकर ताक नहीं है नाल ही एतात्वी द्रड कराया है के नाम अमर्त साथगुरांदे उपदेश्तों ही परापत होंदा है समुंदर विचों निकड़या कथत अमर्त ता ना कदे किसे ने वेख्या है ते ना ही अजहे किसे समुंदरी अमर्त दे दर्शन कदे हो ही सकने हन पर एदर सद्गुरांदा बोलिया हर शब्द सिरीगुरु गरांसेवजी दा हर बचन अमर्त है गुर रसना अमर्त बोल दी हर नाम सुहावी जेन सोन सिखा गुर मन्या तिन्ना पोख सब जावी पन्ना सात सो चबी अर्त सत्गुरांदी रसना जीब आत्मक जीवन देन वाड़ा हर नाम उचारदी है हर नाम उचारणदे कार्ण सोनी लगदी है गुरु रसना पाव नाम बाणी दी सूज बख्शिश औरन वाड़ा सत्गुरु गरंद सैब जी दा हर पत्रा गुर्मका दे दिलानू मूलेंड वाड़ा है जिनावी सिखाने गुरुदा उपदेश सुनके उसुते जिकीन लेंदा है उना दी माया दी सारी पोख दूर हो गई है अमरत गुर्ण संत बोलते सुन मने पिलावो उआ रास में शांत त्रिप्त होए बिखे जलन बुजावो पन्ना आठ सो तेरा अर्थ संत गुरु गरंद सैब जी परमातमा दे आत्मक जीवन देन वाले जो गुण उचार दे हन बाणी द्वारा समझाँ दे हन उनना नू सुनके समझके मैं आपने मननू नाम अमर्त पेल्या करां नाम अमर्त दे उस सवाद विच मेरे अंदर शांती अते त्रिशना तों रजीमा पैदा होगे नाम अमर्त दी सहाइता नाल मैं अपने अंदरों विशियां दी सडन बजावदा रहां ये मेरे हिर्दे दी अर्दास है निर्मल जोत अमर्त हर नाम पीवत अमर पैन हिकाम तानमन सीतल अगन निवारी अनांद रूप परगटे संसारी पना अट्सो च्यासी अर्थ उस परमातमा दी जोत नूर मैल रहत है उस दा नाम आतमक जीवन देन वाला है उस नाम अमर्त नू पीदिया ही मनोख अटल आतमक जीवन वाले अते वाशना रहत हो जान दे हन उना दा तानमन शांत हो जान दा है परमातमा उना दे अंदरों तरिशना दी अग बुजा जान दा है वो हर विड़े अनांद पर पूरें दे हन अते जगत विच नामने वाले हो जान दे हन कुरदेव जी सानू समझा रहे हन के जे असीं गुरु गरानसाइब जी दे उपदेशते चालके अपनी जीवन जोकत सुआरन वाला नाम अमरत पिंदे रहे तान जो साड़ा लोग सुखिया अते पूर लोग सुहिला हो जावे किसे समुद्री अमरत डाल बरामन दे चेले हिंदूनू तान बेशक शर्ता बणजांदी होएगी पर गुरु नानक सैब दे सेखनू अजहे किसे अमरत नाल कोई वास्ता क्यों गुरु दे सेखली केवल अते केवल नाम अमर्त ही सदी मी आत्मक जीवन देन वाड़ा अमर्त जल है पाग सोल मां सूर्ज ग्रैन अते चंदर मां ग्रैन अमर्त दे कडे ते आपना कवजा कर लेन दी लाल सा कार्ण अरंब होई बारां साल वाली जंगनों खतम कर ले विश्णू जी ने मुणी अवतार पाव दिलानों मुह लेन वाली सुन्दर इस्तरी दा रूप तार के देंतां दे मनाते अपने हुसंदा जादू चला ले उना ने अमर्त ते सुरा शिराब दो रतना दी वंड कर देन ले मुह नी अवतार पावराबनों साल समान ले मुह नी अवतार ने शिराब देंतां दे हिसेदी कर देती अते सदीवी जीवन देन दी कथत शकती वाला अमर्त देवतियां दे हिसेदा बना देता आपनी मर्जी दे पांज रतन पैला ही सामले होय सान तेचा गडे दे मोड इनना दो रतना दी वांड करन वेची ही निया करन दी बजाय तकेशाई कीती जे देवता देनता नो किसे गलों मी आपने नाडों कट गया समझ दे सान ता उना नो समुंधा रिटकन वाली जोजनादा पाई वाली ही क्यों बणायां सी फिर सचे राबदी कार वी सची हि होनी चाई दी सी अमरत दे श्राब अदू अद कर देने बन दे सान विपरी लिखता विच्छ विश्णू जी दी इस तके शाहिनु में बड़ा वड्याया होया है विश्णू पगवानवलों कीते इस वांडवाले साकेदा जिकर गुरु नानक जी ने यूं कीता है रत्न उपाए तरे खीर मथेया होर पखलाए जे असी किया कहे नानक शपे क्यों शपेया एक की एक की वांड़ दिया पन्ना तेन सो पंजा प्रफैसर साइब सेंग जी ने अर्थ एस पर कार लिखे हन पुराणा नूं मन्दन वाले कहीं दे हन के देवतियां ते देंताने रड़के खीर समुंदर रिड़के आते ओस विचों चौदा रतन कड़े वंड़न विड़े ओ तड़े गुसे विच आके कहन लग पए के ए रतन असी कड़े हन आपने बलों प्रमात्मा दी वड़ियाई दसांडी कहीं दे हन के प्रमात्मा ने मोनी अवतार तार के ओ रतन वंड़े पर गुरु नानक जी कहीं दे हन नेरे रतन वंड़न नर प्रमात्मा दी केड़ी वड़ियाई बन गई उस दियाँ वड़ियाई आतां उस दी रची कुदर्त विचों थां-थां देस रही जां उपा में अपनी कुदर्त वेच लुकिया होया है पर लुकिया नी रह सकता को उस दी ब्यांत कुदर्त परताख देशरी है कि वो बहुत तागतांदा मालक शपष्ट है कि गुरु नानक देवजी ने ब्रामन दे इस मोनी अवतार वाली किसे हो दून नर्मूल फुरमान कीता है मोनी अवतार दी किर्पा नाड मसा ही हाथ लगे उस अमर्त नो पान कर ली सारे देवते अथवा पगवान पंगत विच बैठके इद्रों देंतां विच्चों विपर्चत नामी देंत दा बेटा जिस दियां चार बहां सान अते ताड मच्ची दी पूश वरगा सी विशनु पगवान जी दी री से अपना रूप बटाके देवतेयां दी पंगत विच बैठके सारे पगवाना, ब्रह्मा, विश्नु, शेव, देवराज, इंदर, त्रैकाल, दर्शी, नारदाद, दियां अखियां विच कटा पाके, उस अधबुद देंत पुतरने मी अमर्त पान कर लिया सूर्ज अते चंदरमा, जिना ने मी आसमानातों उतर के मदानी दी, पूमका ने बारे सुमेर परबत नू, गेडे देन विच वितों वद जोर लाया सी, उस देंत जाये दी असलीत नू पशान लिया, अते विश्नु जी कोल जा चुगली लाई विश्नु जी ने अमर्त मंथन विच सब तों वद उख्याई वाली सिवा निबाई सी, इस कार्ण उननू बड़ा क्रोध आगया, नाडे ओ गुस्ताक देंत, मोनी अवतार दे कीते फैंस ले दी, उलंगना कर दे दोशीवी सन, सो विश्नु जी ने क्रोध विच आके दें विश्नु जी ने तां ओस गुस्ताक देंत दा अंत करना चाया सी, पर अमर्त दी शक्ती अगे, ओ बुरी तरां बेबास हो गे सिर्जन हार सर्ब शक्ती मान, अते तर्ती दा पार हलका करन्दे कार्ज लई, सदा अवतार तार्न वाले पगुवान जी, अमर्त दी शक्ती सामने, शर्म सारी नाड पानी पानी ओ गे देंत दे ताड़तों कट्या होया सिर रावन दे कट्य होया सिर वांग दुबारा ना जुड़िया नोट रमैन गाथा दिया वीडियो रीला विच दर्साया होया है कि किसे विदी नाड रावन ने एही अमर्त अपनी तुनी विच साम लेया होया सी जाद राम रूप विश्णू जी ने रावन दा सिर कट्या ता ओ मुढ ओसदी तौनल जा जुड़दा सी इस तरह दासवारी रावन दा सिर कट्या जान पिछों पभी खण ने पगवान जी नूँ जा मात दिती कि जिनना चे रावन दी तुनी विच टीक्या होया अमर्त दा कोंड सुकादता ता उस दी मिर्त्यू हो गई सेरवड़ा पाग बिना तड़तों अते उस देंत विश्णू पगवान जी ने जेसनू आपने वलों निरजीव लोथ बनाया सी दे सरीर दा दूजा पाग बिना बहां अते सिर्थों एक अड़रा देंत बनिया रहा पाव एक दे थां सगों दो देंत बन गए अमर्त दी शक्ती प्रमात्मा नाणों वद से दो गई जरा विचार करिये थां विश्णू जीनू सर्ब शक्ती मान कैन वाले उस दे अनन पगत की चूठे ना पैगे पलाजे विश्णू पगत एक एना के एक दे दो देंत कर देने मी पगवान दी लीला ही सी तद फिर ए सवाल पैदा हुंदा है के सूर्ज अते चंदर में ने तां पगवानू साच़ दस्या के है पगवान जी आप जी दे फैसले दी कोई परवान आ करके उस देंत ने अमर्त पीलिया है उसनू तां शाबाशी मिलनी चाई दी सी उटा उना नू दुखी करन लई एक दे थां दो देंत बना दते चंगान यां कर दे सन पगवान विश्णू जी कोज भी होए अजहे किसे किन्तू परंतू दा काख मूल नहीं बरामन ने जो भी लिखिया सब पूजन जोग बन चुका है हिरदा दुखी तां वो समय उन्दा है जाद गुरु नानक देव जी देही विदवान सेख मूनी अवतार दी साखी वाले सिरी दस्म गरंथ नो सेख तर्मदा पूजनीक गरंथ कह के बड़ी सफाई नाल पंथ विच विपरी रीत नो बाड़ी जान लई उतशा देरे होंदे हैं चो उठनो साचदा रूप देना गुरु नानक देव जी दी सिकी नहीं है विपर जी ने एक देंट दा नाम राहू अते दूजे दा नाम केतू राख देता ये दो में देंट राहू अते केतू आपना पुराना वैर विशनु कोल चुगली लौण वाड़ा चितार के कदे चंदर मेनू कदे सूर्ज नू गरास देहन देंटां दी इस कारवाई दा नाम चंदर गराण अत्वा सूर्ज गराण पैगया अराहू अते केतू दूहां गरहानू बड़े दुखदाई दर साके गराण दे समें देंटां कोड़ू सूर्ज अत्वा चंदर मादी खलासी कराउन दा पून खटन दा नर्मूल पर्म पाके प्रोहत जी लोकां कोड़ू वद तों वद दान पून माटते हन कुरके शेतर ते लगदा सूर्ज ग्रैन दा मिला बड़ा परसिद लखा जातरू एस देंते उस थांते पवित्तर सुरोवर विचन हों दे हन को स्थांते बने तेनसो पैंठ मंद्रा विचले देवतियां दी पूजा अते पेटा करंतों पिछले कीते पापां दा नासो जान दे पर्मकार्न ब्रामना लई तकडी लोट दा सबाब बनदा है बारा सालना पिछों लगण वड़ा कोंब दा मेला वी सूर्ज ग्रैन ते ही लगदा है यस मेले दे दिन जेब कतरयां दियां अते ब्रामना दियां पंजे उंगलां क्योविच हों दियां जहां तीर्थ अस्ताना दे वासी ब्रामन अपने परवार दा साल पर दा खर्चा उगरा लें दे हन ग्रैन समें दे परम ग्रैन दे समें राहू के तू पैडे ग्रैन दे प्रबाब कारन वापरी अशुदी अथवा पिट दे परम अदीन कई परमी लोग खान पीनतों प्रहिज कर दे हन इस पेट तों शुटकारा पौंड़ी अबल तां तीर्थां दा इशनान बहुत फालदा एक मन्या जन्दा है पर जिड़े तीर्थां ते नहीं होज सकदे वो इशनान करके मंदरा विच जाके देवतियां दी पूजा कर दे हन अते उचे चातान पदार्थ ब्रामनु पेटा कर दे हन गुर्मत ने पेटवाले अजहे ब्रामनी परमादी खंड़ना कीती है हर हर नाम मजन कर सूचे कोट गरहन पौन फ़ल मूचे रहाओ पन्ना एक सो सतान्वे अर्थ परमात्मा दे नाम तीरतविच इशनान करके सचे सुचे जीवन वाड़ा बन जाई दाय नाम तीरतविच इशनान कीतियां करोडा ग्रहना समें कीते पुना दे नाडों मी वदीग फल मिल दे हन रखाओ ग्रहन लगण बाड़े नर्मूल अते कटिया किसम दे बूले चूट तुवारा पाए पर्म दे आसरे ब्रह्मन आज भी आपणिया जेबां पार रहे हन साइंस दे इस जोग वेच ब्रह्मना समेध सार्यानू एसस चाईदा पता है के विदाते दे बनाए अटाल नेम अधीन शत्रां दे चल दे रहन अत्वा कुम दे रहन दी बजी गती दे कारन ग्रैन लगदे अते हट दे हन उस एक अटल चाल दे सूत विच परोते हुए सूर्ज, चांद अते तर्टी, जेस कड़ी एक सेध विच आजान दे हन, तां ग्रेंड लगदा है, जद तर्टी विचकार हुंदी है, तां सूर्ज दी रशनी दे जोर नाट, तर्टी दी शाह चांद दे जापईंदी है, चाल इस कुरेया नूँ चंदर ग्रेन क्या जन्द है अते जद चंदरमा विचकार आ जन्द है ता चंदर में दे उले हो जान कार्ण तर्ती दे वासिया नूँ सूर्ज देसनों हाट जन्द है इस नूँ सूर्ज ग्रेन क्या जन्द है पार्तियां दे मन ने एसस चाई दा उस तर दा असर आजता ही नहीं कबूलिया जेस तरह दे पर्मवाडा असर ब्रामन दी कहानी कलाने हजारां साल पहिला बढाले से इस गल्दी विचार तां कोई विल्ला ही करदा है के जाद एक दैंत दा ताउन अते बहां समेद सेर मूँ है ही नहीं तां ओ सूर्ज अत्वा चंदर्मानों केवे निगल सकदा है दूजे दैन्दा केवल सिर अते बाहां हन, ओ चांद जां सूर्ज नो निगल के, उनानू केस्दे टेडविच वाड़दा है, ब्रामनी कलपना दी उपजिराहू अते केतू, कथत माड़े अते दोखदाई फलावाले परमनू, साधे मना विचों कड़न वास्ते, साथ गुर नानक जीदा फ्रमान इस प्रकार है, महला पहला, जे देहे दोख लाईये, पाप ग्रह दो रा, रात पीने राजे सरे, उपर रखिये, ये में जा पैपाओ, पी तू है सालाहना, आखन लहे न चाओ, पन्ना एक सो बताली, अर्थ, जे मेरे सरीर नू दोख लाग जाए, द जालम राजे मेरे सिरते होन, जे तेरा प्यार एसे तरां पाव इना दुखांदी शाकलवेची मेरे उत्ते परगट होए, तामी है प्रभू, मैं इस तों काबर के तेनू वसार ना दियां, तेरी ही सिप्त सलाह करां, तेरे विडियाई करंदा, मेरा चाओ ना मुक जाए, सातगुर की सेवा पाई है, बेना सातगुर जो दूजे लागे, आमें जाएं, प्राममरें अपागे, नानक तिन की फिरगात होए, जे गुर्म खरहे शिरनाई है, पन्ना एक हजार उनत्तर, किताब विप्रन की रीततों साचदा मार्ग पागती जा, लेखक गुर्बक सिं काला अभगाना, दूजे कान दा, पंदर मा अते सोल मा पाग, अवाज गुर्जांट सिंग रूपवाली, वाहिगुर्जी का खाल सा, वाहिगुर्जी की फते